दोस्तों, lockdown में जो है ट्रेनों का संचालन नियमित रूप से नहीं किया जा सकता, ऐसा यहाँ पर देख सकते हैं आ चुका है। तो नियमित ट्रेनें जो हैं 12 August तक नहीं चलेंगी। इसका कारण क्या बताया गया है और कौन-कौन सी ट्रेनें चलती रहेंगी, सब पर बात करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं रिफ़ंड की तैयारी। तो जो भी यहाँ पर टिकट बुक किए गए हैं उनका जो पैसा है रिफ़ंड किया जाएगा। 1 जुलाई से 12 August तक के जितने भी टिकट हैं उनका पैसा जो है पूरा पूरा रिफ़ंड किया जाएगा। राजधानी रूट की स्पेशल ट्रेनें व 100 जोड़ी अन्य ट्रेनें चलती रहेंगी। जो भी ट्रेनें श्रमिक स्पेशल ट्रेन चलाई गई थी 100, जिन्हें बोला गया था 200 ट्रेनें, ठीक है, तो वो ट्रेनें जो नियमित रूप से चलती रहेंगी। और भी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। railway बोर्ड ने गुरुवार को कहा है कि सभी नियमित मेल, एक्सप्रेस, उपनगरीय सेवा की ट्रेनों का परिचालन जो है 12 August तक रद्द रहेगा। सूत्रों ने कहा कि देश में कोरोना वायरस के लगातार बढ़ते मामलों को देखते हुए यह निर्णय लिया गया है। हालांकि राजधानी मार्ग पर चलने वाली 15 जोड़ी स्पेशल ट्रेनों और 1 जून से शुरू हुई 100 जोड़ी अन्य ट्रेनों का परिचालन होता रहेगा। मुंबई में सीमित संख्या में चलाई गई लोकल ट्रेनों का संचालन भी होता रहेगा। railway अधिकारियों ने कहा है कि नियमित समय सारणी की ट्रेनों के हिसाब से 1 जुलाई से 12 August तक के बुक कराए गए सभी टिकटों को भी रद्द माना जाएगा। railway इसके लिए यात्रियों को पूरा रिफंड देगा। इससे पहले railway 30 जून की नियमित ट्रेनों का संचालन भी रद्द कर चुका है। lockdown के बाद 25 मार्च से 12 मई तक ट्रेनों का संचालन पूरी तरह बंद रहा था। इसके बाद स्पेशल ट्रेनें चलाकर लोगों को कुछ राहत दी गई। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि अभी lockdown में, यानी कि आप लोगों को पता है कि कोरोना का कहर देश में वैसे ही कंटिन्यू चल रहा है। चार लाख से ज़्यादा, साढ़े चार लाख से ज़्यादा मरीज हो चुके हैं हमारे देश में। जो इनके भी टिकट बुक किए गए हैं उनका पैसा रिफंड कर दिया जाएगा, वो लोग परेशान ना हों। और भी जो भी इन्फॉर्मेशन निकल के आएगी आप लोगों को हम शेयर करेंगे, आप लोगों को बताएंगे। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जैसे कोई अन्य अपडेट मिलेगी आप लोगों को अपडेट करेंगे। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।